में इस जगर पर से आगमन हुआ और एक एटिहासिक धरा पर हम एक नया नई बात नई सोच जोड़ने की कोसिस कर रहे हैं हमारे श्वदेशी आंदोलं के प्रणेता भारत श्वाविमान के लिए अपना जीवन जोचावर करने वाले राजी दिच्छी जी के माध्यम से आप से संबाद करने की कोसिस करेंगे हमें प्रयास करेंगे कि अपना हाथ को ठान करें और इस राष्ट के विर्मान में अपनी अहम भूनी का निभाएं ये था इसे सिस्तलता आपते मैं अतिती उमदे इसलिकानी कि इच्छी जी भाई दया शागर जी हमारे पते देल योग्षमी दिवे में तरह के धर्चुमोदे आप शेलों है क्या आएं और इस कारिक्रम का दी प्रध्य नंकर शुभा आरम करें अतिती मोहदे राजी दिच्छी आप से नुरोध है कि आप माव भर्यत माता के शेल्चत पर माल्यार पंग करें अधिक्याइब शीला थिवारी निवारी थिवारी जा कर जद झाल मादन को जड़ मुश जड़ा है यह खुट हो में तरन śबार, आपता है लजा कि खज़ NA. टार लां चाल मुश को अच्च कि तरं लोग फ्री को नाख बन संसूव. आए एक संकत्र ने आप सभी कहें इदम रास्काई इदन ममा मैं कहूंगा आप सभी से ओम रास्काई स्वाहा आप कहें इदम रास्काई इदन ममा ओम रास्काई स्वाहा ओम रास्काई स्वाहा ओम रास्काई स्वाहा अतिती परंपरा का निरोहन करें और उनका स्वागत करें स्वागत की कड़ी को यहीं निरोहन से हम नगरवासियों को लाभान मित करें राजी जीचिची आज की सभा मैं उपस्ते बेबेतरा के सभी संभाल नियन आगरिक बंदू मैं आप सबका बहुत आभरी हूँ कि आप यहां उपस्तित हैं मुझे आप से संभाद करने का समय मिल रहा है पर सबसे पहले हमारी भारत स्वाविमान और पतिली योग समीती की जो बेबेतरा शाखा है एकाई है उसका आभार व्यक्त करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने यह व्यवस्ता बनाई और मुझे आपके साथ बात करने का मौका मिला मैं आपसे भारत स्वाविमान के विशे में कुछ बात कहने आया हूँ परंपुजिनिये स्वामी राम देव जी ने भारत स्वाविमान नाम का इक अभिहान शुरू किया है सारे भारत देश में ये अभिहान पिछले करीब पौने दो वर्षों से चल रहा है पांच जिन्वरी दो हजार मौकों ये अभिहान प्रावप हुआ और इसकी शुरूआत हुई हरे द्वार से अब धीरे धीरे भारत के करीब 600 जिलों तक हमारा ये आंदोलन पहुँच गया हुआ इस समय भारत स्वाविमान के इस आंदोलन में दो लाख पचास हजार योग सिक्षप सारे देश में अपनी सिर्वाईं दे रहे हैं और आने वाले दो वर्षों में 11 लाख योग सिक्षप इस आंदोलन में और आने वाले हैं अगले दो वर्षों बाद हमारे पास 13 लाख पचास हजार योग सिक्षप हो जाएंगे और उसके बाद हमें सभ्यान को भारत के गाउं गाउं तक पहुँचाएंगे आपके मत में प्रशन आएगा कि इस आंवलन को गाउं गाउं पहुचाने का उद्देश क्या है इसके दो उद्देशे हैं पहला उद्देश है भारत देश के हर एक नागरिक को हर एक व्यक्ति को स्वस्थ बनाना निरोगी बनाना हमारे भारत के नागरिकों की जो बीमारियां है उन्हीं सभी को दूर करना ये हमारा पहला उद्देश है और दूसरा उद्देश है भारत देश की जो व्यवस्था में बुराडियां आ गई है उनको दूर करना जैसे गरीबी है, बेरोजगारी है, हमारे देश में बढ़ती हुई महगाई है ब्रश्टाचार, रिश्वत, खोरी, आतंक, वाद, नक्सनवाद ऐसी बहुत सारी भारत में समस्याएं हैं उनको भी हम हन करना चाहते हैं एक तरफ भारत देश के नागरिकों को स्वस्थ बनाना है और दूसरी दरफ अपने देश की जो समस्याएं हैं, इनका समाधान करना है आपके मन में सवाल आएगा, कि हर भारत वासी को स्वस्थ बनाने के लिए क्या करें इसके लिए हम हर भारतवासी को योग, तानायाम और आयनवेग इन तीनों के बारे में बताना चाहते हैं और इन तीनों की मदद से हर भारतवासी स्वस्थ हो सकता है योग से, तानायाम से, आयनवेग से हम हर भारतवासी का इलाज कर सकते हैं तो हम गाउं गाउं जाकर लोगों को यही सिपह रहे हैं सारे भारत देश में हर दिन हमारी एक लाख योग कख्षाएं लगती और इन एक लाख योग कख्षाओं में दो लाख पचास हजार योग सिख pasti हर दिन लोगों को योग प्रणयाम सिपाते और करोडों भारतवासी इस योग प्रानायाम को सीखते हैं और अपने जीवत में उससे बहुत सारा लावों को मिल रहा है पिछले दस वर्षों से लगाता परमपुजिने स्वामी रामदेब जी भारत के अनेक अनेक इस्थानों पर शुजरों का आयोजन कर रहे हैं अपने जीवन में योग प्रानायाम और आयोवेद का आपसे भी मैं यही कहने आया हूँ कि आप भी अपने जीवन में योग प्रानायाम और आयोवेद का उप्योग करें और आपकी हर बीमारी के लिए उसका समाधान उसमें मिलेगा आपके मन में ये प्रशना सकता है कि योग प्रानायाम से कौन कौन से बीमारी ठीक होती है हमारे शरीर की हर बीमारी इससे ठीक होती है और ऐसी बहुत सारी बीमारियां जो किसी भी दवा से ठीक नहीं होती है वो योग प्रानायाम से ठीक होती है जैसे ये बहुत खराब बीमारी है उसका नाम है डाइबिटीज ये डाइबिटीज नाम की बीमारी शुगर की बीमारी एलोपेथी ठीकित सामय है अंग्रेथी ठीकित सामय कभी भी ठीक नहीं होती है लेकिन योग प्रणायाम और आयूमेत के मदद से ये वीमारी बिल्कुल ठीक होजाती है इसी तरह से एक बिमारी है, हाई ग्लड प्रेशर उच्छ रखत दबाओ, ये वीमारी भी अलोपैथी जिकल सामे ठीक नहीं होती लेकिन योग प्राणयाम और आयोगेद से यह भी ठीक होती है Low Blood Pressure एक और भीमारी है दमा है, अस्थमा है, ब्रॉंकिल अस्थमा है, ट्यूकरकुलोसिस है ऐसी बहुत सारी भीमारियां है जो योग प्राणयाम से बहुत जल्दी ठीक होती है आयोवेट से और जल्दी ठीक हो तो आप सभी अपने जीवन में योग, प्राणायां और आयोवेट का अगर पाने करीए तो बहुत सारी विमारियां आपकी ठीक हो आपके मिन में ये सवाल आएगा कि कौन सी विमारी के लिए कौन सा प्राणायां करना है और कौन सी विमारी के लिए आयोवेट की कौन सी जमाने लिए है यही आज मैं आपको बताने आया हूँ आप अपने जेट से अगर पैन निकालने, काबज निकालने, डाइरी निकालने और लिख ले तो आपको बहुत लाग दोगा मैं आपको कुछ बीमारियों के बारे में बताऊंगा जिनका हम अपने योग प्राणायां और आयुद्वेट से कैसे उप्चार कर सकते हर गबधीर बीमारी उसका इलाज हम अपने घर में ही कर सकते हमारे भारत में करीब सो करूनों लोग बीमार है इस समय एक सो बीस करून की हमारी आबादी है और सो करून भारतवासी बीमार पांच करून सतर लाग भारतवासियों को डाइबिटीज करूँ है चार करून असी लाग भारतवासियों को हिज़र है करीब आट करून भारतवासियों को कैंसर है बारे करून भारतवासियों को आँखों के भिन मिन नरूं है चौदे करून भारतवासियों को तमास थमा है चुबर क्रोसिस है 70 क्रोण भारत वास्यों को भुठलो का दर्द कमर का दर्द है 20 क्रोण भारत वास्यों को High Blood Pressure, Low Blood Pressure है और 40 क्रोड माताइं हमारे देश में हैं जिने को फोर्ण की कमी का रोगे एन ही मिया अपने देश में बीमार लोग बहुत है और दूस्यी समस्या ये है और भारत में जो गरीब लोग हैं वों पैसे खर्च कि नगी कर सेथे तो इस बीमारिों में बहुत सारे लोग बिना एलाज में अब्राज बेनी मर जाते हैं आजकल भारत में बीमारियों का इलाज बहुत महगा है और महेंगे इलाज के चक्कर में ज़्यादा लोग अपना इलाज में इता हुआ है तो हमने ये सोचा है कि हर भारत वासी को कुछ ऐसा इलाज बताया जाए जो बिना पैसे के आसामी से दो सके तो मैं आज आपकों बहुत सारी बीमारियों के ऐसे ही इलाज बताऊंगा जिसमें पैसा भी खर्च नहीं हो और बीमारी भी ठीक हो मैं शुरू करता हूँ डाइबिटीस से डाइबिटीस सबसे खराब रोग है जो हिससे में भारत में फैल गढ़ा है थोड़ी दिल पहले मैंने कहा पांच करूर सतर लाख लोगों को ये रोग हो चुका है और तीन करूर को होने वाला है और ये रोग में हमारे अंग्रेजी एलेकर्थी में एक ही दबाह है जिसका नाम है इंसुलिन और ये रिसुलिन इंजेक्शन के मात ने हमसे कोई लेता है कोई बोली के मात ने हमसे लेकिन ये रिसुलिन है नाम ये बहुत खराब है ये जा करती है लगाता है अगर कोई देखती रिसुलिन लेता रहे तो दोनों उसके पुर्दे खराब हो जाते है लिवर खराब हो जाता है अगर कोई देख्ती लगाता है इंसुलिन ले तो उसको ब्रेन हमरीज हो सकता है परलेसिस हो सकता है ब्रेन स्टोक आ सकता है लगाता है इंसुलिन कोई लेगा तो उसकी आपों की रोशनी चली जाते है अंधाव बना जाती है, नपनी सकता आ जाती है, इंपोटन से, तो इंसुलिन ये अच्छे नहीं है, आप इसे मत लेना कभी, अगर आपको कभी डाइविटीज को शुगर की बिमारी हो, तो इंसुलिन मत लेना, और अगर आपके परिचे में कोई व्यक्ति है, उसको भी मत ल बालती हो, बहुत जल्दी उसकी मत लेना हो जाएगी, इंसुलिन शुलिन को अंदर से पूरा खोखला कर देती है, तब फिर आप मोलोगे फिर क्या करें, तो डाइविटीज का आपना भारत में जो आयूवेद में इलाज है, और प्राणायाम से जो चपित्सा है, उसका उ प्योग करें, प्राणायाम में क्या करें, जिनको डाइविटीज है, शुगर की लिवारी है, उनको तीन प्राणायाम करें, पहला प्राणायाम है, उसका नाम है भस्त्रिका, भस्त्रिका में क्या होता है, आराम से ऐसे बैठना, सुखासन में, आलती पालती मार कें, और आ कैसे पैठ कर गहरी सांस लेना और गहरी सांस छोड़ना। लंबी सांस लेना और लंबी सांस छोड़ना। इसी को कहते है भस्तिर का प्राणा। और यह पांच मिनिट करता हूँ। मैं एक बार करके बताता हूँ आप देख लेते, तो समझ में आ जाएता। बस ऐसे करते रहे पांच मनट के लिए यह बस्त्रे का प्रणायाम हर उस जगती को करना है जो इसको शुगर की और डाइबिटीज की भी मारे दूसरा प्रणायाम करना है उसको कहते हैं कपाल बाती कपाल बाती में क्या होता है हमारी सांस को जट्के से बाहर निकाला ताकत के साथ है और जब सांस बाहर निकलेगी तो पेट अगिदर जाएगा सांस बाहर निकालने पे ही ध्यान देना है लेने के लिए चिंता दिल करने, उशरी रखने आप ले लेगा, बस निकालने के ध्यान देना है, कैसे होता है, इप बर करके दिखाता हूं, आप सब कर पाईगे इसको, यह है कपान बात है, इसको लगातार आदा गहन दो तक करना है, पांच बिजट करना है बसने दा, आदा गहन दे कपान बाती, और तीसरा पर आखरी प्रायाम जो करना है, वो है अनलोग दिलोग, अनलोग दिलोग में क्या होता है, आपकी जो दाहिनी नाथ है, इसको बंद कर लेगे, और बाई नाथ से पूरी सांस को निकालेगे, फिर बाई नाथ से सांस बरेंगे, दाहिनी नाथ से उसे निकालेग फिर दाहिने नाग से सांस बनेंगे बाएं नाग से निका लेगे फिर बाएं से बनेंगे दाहिने से निका लेगे बस यहीं करो एक बार मैं करके बताता हूं आपको समझ भी रहा जाएगा इसको हम लगाता है आदा गंटे कर सकते तो पांच गुनट करना बसने का आदा गंटे करना कपाल बाते आदा गंटे करना अन्नों विलो यह तीन प्रहायां हम करेंगे नियमित हर दिन तो इससे डाइविटीज की बीमारी छुगर की बीमारी बहुत ज़ंदी ठीक है कोई भी लगाता रेंसे देड़ महिने यह कर लेगा बिल्कुल ठीक हो जाए अब इसके साथ में आप चाहें तो एक आयुन बेट की दवा भी खा सकते डाइविटीज के और वो दवा आप अप पर नेट की बहुत सारी दवाएं हैं उनको मिलाकर यह दवावण जाएगा कैसे बनेगी इसका आप सूत्र लिख लो फॉर्मूला लिख लो सौ ग्राम लेना मैथी का दाना मैथी दाना सबके ड़ना है वो सौ ग्राम लेना उसको धूप में सुखा कर पत्थर में पीस लेन मैथी दाने को दूप में सुखा है दो दिन दिन फिर उसको पत्थर में पीस लेना तो ये एक दवा है फिर इसमें एक दूसरी दवा में लानी है तेज पत्ता सौ ग्राम तेज पत्ता हमारे धर में हैं तेज पत्ता हम उसको मसाले में डामते हैं तो एक सौ ग्राम तेज प इसको भी धूप में सुखाकर पत्थर में पीज लेड़ा पिर तीसरी दवा है जामुन की गुठली जामुन का बीज जामुन का जो फ़त होता है उसको खाने के बाद अंदर का जो बीज निकलता है उसको धूप में सुखाने का और धूप में सुखाकर उसको पत्थर में पी सब्सक्राइब करते हैं बेव पत्र का पत्ता वो लेना धरी सो ग्राम दो सो पचास ग्राम पत्तर में पीस के पाउडर बनाएं तो 500 ग्राम बेव पत्र पाउडर, 500 ग्राम जामूर के बीच का पाउडर, 100 ग्राम रथी दाने का पाउडर और 100 ग्राम तेज पत्ता पाउडर, ये चारों को पीस कर आपस में मिला देना, अब यही दवा है डाइबिच इसकी, इसको हाइए कैसे एक चमच्च ये दवा सबेरे कर strang पानी के साथ ये ना, नाशड्र दवने से एक गोटे पहले, और एक चमच्च दवा शाम को देना, खाना खाने से एक गोटे पहले, दिल में दू बार फी दवा ये दवा देनी है, सुँगए शाम है, नाश्टे से सुई गंटे पहले सोगे और शांक को खाने से गंटे पहले और हर बार गरम पाने से लिए दवा अगर आप जिल दो महीं ने खाएंगे उतने में ही आपकी पैरिविटी स्टेप हो जाए बहुत अच्छे दवा है लिए कि हजारहाम दॉल को इस दवा में अच्छे से चीव करते हैं न्टे है तो प्रा नयवां करना है तीम नयवांयाम पहला बस्त्रेका दूसरा क फार्पादज अनगरो बस्त्रेका 5 मिनक्द कफार्पादज आदे गंटे अनगरो बिलो माले गंटे और इसके इससे शुगर इल्कुल ठीक हो जाती है, तो जब आपकी शुगर ठीक हो जाए, एक बार जाँच करा देना, तो डॉक्टर अगर ऐसा बोलता है, कि शुगर ठीक हो गई, तो ये दबा तो बंद कर देना, फिर दबा जादा लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन प्राणायां को तो इसका फाइदा क्या होगा, अगर आपने प्राणायांको हमेशा करते रहे आप, तो दूसरी बार कभी भी आपको डाइविटीज की बीमारी में नहीं होता है। इसका प्राइदा है। दबा बीमारी को ठीक कर देना, लेकिन प्राणायां सिर गारेंटी इस बार की है, क पिर दुबारा अभी भी ये विमारी नहीं कोश्ची और इसमें खर्चा क्या आएगा प्राणायाम करने में तो कोई मैसे खर्च नहीं होगे और ये जो दबा मैंने बताई है ये पंचीस रुपई में बन जाएगे अगर आप सौ ग्राम देंथी दाना खरी देंगे छे साथ रुपई में आएगा सौ ग्राम तेज पत्ता खरी देंगे दस बारे रुपई पाएगा सो ग्राम अगर जाम की बीच को भी खरी देंगे तीन-चार रुपए में मिल जाता है और धरी सो ग्राम गेट पत्र का पत्ता ये तो बिल्कुल मुफ़त में मिलेगा तो इस दवा को बनाने में 25 रुपए खर्च होता है बस और उतने खर्चे में जितनी दवा बनेगी वो तीन महीने चड़ेगी वो तीन महीने की दवा में आप बिल्कुल ठीक है ये बहुत सस्ता इलाज है डाइविटीस का शुगर का अब इसमें आप ये पूचों में किसना परेज क्या है इसमें एक ही परेज है जिनको ये डाइविटीस की बिमारी है वो लोगों को एक चीज हमेशा नहीं खानी है उसका नाम है चीनी चीनी का बढ़ेज है चीनी नहीं खा सकता क्योंकि चीनी बहुत खतरना जहर है और ये कभी भी diabetes को ठीक नहीं होने देता ये जो च्छीनी बनती है ना इसमें सबसे खराब एक जहर मिलाया जाता है उसका नाम है सर्फर सर्फर को हिंदी में कहते हैं गंधर और ये गंधर वही है जिससे दिवाली के पटाटे बनते हैं हमारे धरों में दिवाली के समय जो पटाटे चलाते हैं फुल्वरी चलाते हैं राज चलाते हैं या पंध चलाते हैं वो सभी गंधर से बनते हैं और वही गंधर से चीनी बनती हैं तो जब हम चीनी खाते हैं तो ये गंधर हमारे शरीव में चला जाता है चीनी के साथ और ये गल्दा कहना ये ऐसा खराब के मीकल है कि शरीर में चलातो जाता है ये बाहर में निकलता शरीर से हमारे शरीर की ऐसी बेवस्था है कि अगर कोई गल्ब चीज हमने खाय लिया या पी लिया तो वो शरीर से बाहर निकल जाएगी या तो पेशाम के रास्ते निकलेगी, या मल द्वार से निकल जाएगी, तट्टी के साथ निकल जाएगी, या कभी-कभी पसीने के साथ दंदली निकल जाते हैं। कई बार हमारे मूँ से बरेदम निकलता है, खांसी के समय, तो उससे भी दंदली निकल जाते हैं। लेकिन ये जो सन्फर है, ये कभी भी बाहर में निकलता है, ये चीनी खाते खाते अंदर जाता ही रहता है, जाता ही रहता है, और फिर खून में जमागो जाता है, और खून में जब सन्फर की मात्रा बढ़ जाती है, तो खून में गाढ़ा बना जाता है, जिसको हम कहते हैं क कॉलेस्टरोल बढ़ गया और यह जो कॉलेस्टरोल बढ़ गया अगर खून में तो इसके कारण एक सो तीन बीमारियां आती है एक सो तीन जब कॉलेस्टरोल बढ़ जाता है खून में तो हाई प्लेट प्रशर आता है जब कॉलेस्टरॉल बढ़ जाता है फुन में तो शुगर हो जाती है, डाइबूटीज हो जाती है, जब कॉलेस्टरॉल बहुत बढ़ जाता है तो ब्रेन हैमरेज हो जाता है, पैरलिसिस हो जाता है, ब्रेन स्ट्रोक आ जाता है, हर्ट अटेक आता है, कार्डिय करेस्ट होत कठिया, संदिवाद, हमारे चिनिक्सा विज्ञान में सबसे बड़ा शैतान अगर किसी को बताया है तो वो कॉलेस्ट्रॉन है, और ये कॉलेस्ट्रॉन बढ़ता है जब हम चीनी खाते हैं, ये सबसे जादा चीनी से बढ़ता है, तो आप चीनी ना खाएं, नहीं तो आपकी डाइटिस कभी भी ठीक नहीं है, तो चीनी खा परेज करें, यही आपको एक काम करना है, दवा खानी है, जो मैंने बता दिया, प्राणयाम करना है, और चीनी खाएं, ना चाहे में चीनी खाएं, ना दूद में, ना दही में, ना मठे के साथ, ना मिठाई में, कोई चीज म फिर आप बोलोगे तो क्या खाए चीनी की जगे आप गुड़ खा सकते हैं यह जो गुड़ है ना वो चीनी से अच्छा है क्वालिटी तो बहुत अच्छा है और कीमत में चीनी से सस्ता है तो आप गुड़ खा सकते हैं गुड़ में सलफर नहीं होता गुड़ में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो शरीब को बहुत फाइबा करते हैं जैसे गुड़ में कैलशियम बहुत होता है और कैलशियम से शरीब की हड़ियां बनती है गुड़ में फॉस्फोरस होता है फॉस्फोरस से हड़ियां मजबूत होती है गुड में में इशियम होता है, पुटेशियम होता है, इससे दिमाग काम करता है, गुड में सोडियम बहुत होता है, गुड में ऐसे सभी सूक्ष्म पोशक तत्व हैं, जो शरीर को काम आते हैं, तो आप चीनी छोड हैं, गुड का हैं, और मेरा तो सभी बाईयों से कहना है, बहनों से भी, कि जिनको शुगर की बीमारी है, वो तो चीनी ना खाएं, और जिनको बीमारी नहीं अब होगी ना, तो ये बीमारी होगी नहीं है, शुगर की बीमारी डार्पिजीस की बीमारी अगर है, तब तो आप चीनी नहीं हाएं, लेकिन अगर आप स्वस्त हैं, तो भ चीनी अगर आप खाते रहेंगे, तो एकना एक दिनी बीमारी आई जाए गया। दुनिया में जिसमें भी चीनी खाई हैं, हम सारी दुनिया के उधारन देख सकते हैं, वो इन बीमारीयों के शितार जोर हो जाए। तो आप ना खाएं चीनी तो अच्छा है। मैं आपको और एक रहस्य की बात बताओं, कि ये चीनी भारत में तब से लोगों ने खाई जब से अंग्रेज आए। अंग्रेजों के पहले कोई चीनी नहीं खाता था इस देशू। अंग्रेजों ने सबसे पहले चीनी भी लगाई इस देशू। सन 1868 है। और तब से भारत में चीनी का मैंने बहुत अध्यन किया। तो पता थुना कि जब तक हम चीनी नहीं खाते थे। तब तक इस देश में किसी को डाइबिटीज की बिविए। मैं तो कासे करूं आडानी इप्टार हूं केमरा पकड़ा हूं। जब तक हमने चीनी नहींखाई किसी को हाई व्याइब आज हुरी नही नहीं ञाँ humid हुआ। जब तक चीनी हमने नहीं खाई हुआरे देश में किसी को cancer नहीं हूए। जब से चीनी आई इस देश में अभी से में मिविए चेता जनए जो couple of एं जाता हूँ, अमेरिका देश में, कनाडा में, फ्रांस में, बुटेन में, इन सभी देशों में, अब लोगों ने चीनी खाना बन करते हैं, वहां के लोग अब जो भी चीज खाते हैं न वो शुगर फ्री होते हैं, शुगर फ्री मानें जिसमें चीनी ना डाली गए हैं, ऐसे अमेरिका में केक बनते हैं शुगर फ्री, अमेरिका में मिठाईयां बनते हैं शुगर फ्री, यूरोप के देशों में बहुत सारी चीज़े हैं शुगर फ्री, वहां के लोगों नहीं खा रहे, कारण जानते हैं, क्योंकि चीवी खा खा के वहां के लोग बहुत मोटे हो रहे दुनिया में सबसे ज़्यादा मोटापे की बीमारी अमेरिका में हर तीसरा आदमी वहाँ बहुत मोटा तो इस मोटापे को दूर करने के लिए अब अमेरिका के डॉक्टर्स वोहों ने एक अभियान चलाया शुगर फ्री के लिपे माने कोई भी चीज खाओ जिसमें चीनी नहीं होने चीनी तो अमेरिका यूरोप के लोग चीनी बंद कर देए आप वो चीनी क्यों खाने हों आप भी बंद कर अच्छी तो है नहीं उसकी जबे गुड़ खाओ क्योंकि आप वो गुड़ खाने में बहुत फाइदा है एक तो सस्ता है जो दूसरा शरीद को बहुत काम आता है और चीनी शरीद के लिए नुकसान करती है आप पूछेंगे चीनी का नुकसान सबसे बड़ा नुकसान है वो सन्फर जो मैंने बता है खून को गंदा करता है दूसरा शरीद को बदल जाती है हम जो कुछ भी खाते हैं शरीद में जब वो हजम हो जाता है तो खून बन जाता है लेकिन जो चीज हजम नहीं होती वो कॉलेस्ट्रोल में बदल जाती है तो चीनी खाएं तो कॉलेस्टरोल बढ़ता है और गुड़ खाएं तो खून बढ़ता है खून से शरीड चलता है और कॉलेस्टरोल शरीड का दुश्वमन यो शरीड को चलने में लेता, माण आता है इसलिए आप सबसे मैं खहुंगा कि आप गुर खाना शुरू करें, चीनी बंद करें, और आप एक नियम बनाएं अपने जीवन, कि जब भी खाना खाएं, तो खाने के बाद थोड़ा सा गुर जरूर खाएं, आप बुलेंगे क्यों, आयुर वेद में कहा गया है, कि भोजन के बाद थोड़ा सा गुर खाएं, तो भोजन बहुत जल्दी भोजन पचता आप खाना खाते हैं, कितना भी खाना खाएं, उसको हजम होने में सामनी रूप से 6 घंटे लखते हैं, खाना खा लेके हम 6 घंटे में हजम होता हैं, पचता हैं, लेकिन अगर खाने के पीछे थोड़ा सा गुड़ खाले तो वो चार घंटे में ही हज़म हो जाता है। इसलिए आरिमवेग में कहा गया है कि खानी के बाद गुड़ जरूर खाना चाहिए। और यह नहीं तो आप से कहना कि अगर चाह पीनी है तो गुड़ की पियो। बनाओर, लट्डू बनाने हैं गुड़ के बनाओ पेड़ा बनाना है गुड़ का बनाओगे। तो दो फाइदे, पहला फाइदा है कि पैसे बचेंगे, क्योंकि गुड़ सस्ता है, चीनी की तुन्ना में, और दूसरा फाइदा है शरीर को ताकत में लेगे, और तीसरा सबसे बड़ा फाइदा है, कि सारे भारत वासी अगर गुड़ खाएंगे, तो आप जो गुड़ खर करते हैं किसाम, और गुड़ बनाते हैं किसाम, अगर आप गुड़ खा रहे हो, तो आपका पैसा सीधे किसामें के लिए, और अगर चीनी खा रहे हो चीनी, तो चीनी का पैसा जो है, वो भारत के सारे भ्रश्न नेताओं के घर में जाए, आप जानते हैं, सारी चीनी निल ह भारत में सबसे जादा चीनी विल हैं महराश्टों और सारी महराश्टों की चीनी विल एक-एक से हराम खुड और बहिमान देता है करना तक की सब चीनी विल बहिमान देता हूं अब हम चीनी खाते हैं तो हमारा पैसा बहिमान देता हूं के रह जाता है और बहिमान देता हूं अगर भारत से बहिमान देता हूं ब्रश्टाचार रश्वत खूरी खतम कर ली है, तो मेरा निमिदन है चीनी बनकव, तो ये बेईमान और ब्रशनेताओं के पास पैसे नहीं पहुंचेंगे, और उनकी बेईमानी और उनका ब्रश्टाचार बंद होगा, और गुड़ खाओगे, तो पैसा सीधे गरीब किसान के पास पहुंचेंगे, मैंने अभी थोड़े दिन पहले हिसाब निकाला, कि भारत के लोग एक साल में जितनी चीनी खाते हैं, उतने ही रुपए का गुड़ खाएं, चीनी छोड़ दें गुड़ खाएं, तो गुड़ जितने रुपए का हम खाने लगें, चीनी के मूर ल किसानों के हमेशा के लिए हम करूड पती बना सकते हैं, क्योंकि भारत के गुड़ पहला करने के काम में 15 करूड किसान हैं, जो लगें, घंदा पैदा करते हैं, और गुड़ बनाते हैं, ये दोनों काम किसान करते हैं, तो हम गुड़ खाएं सारे भारतवासी और चीनी बं तो पंत्रे करोण किसान हमेशा के लिए करोण पती हो सकते हैं, बहुत अमीर हो सकते हैं और आज भारत के किसानों को मदद करने की हमें जरूरत है क्योंकि वो बहुत गरीव है और आप मत्या कर रहते हैं तो इसलिए आप गर खाईए, तो किसानों का भी बला होगा, आपके भी शरीत का बला होगा और गर से हर चीज बन जाती है, चाय भी बन जाती है दूप तो खेर हम पी ही सकते हैं, दही, मठा, सब गर के साथ खासे हैं तो आप याद रखें, चीज बन करें, गुडखाएं जिनको डाइबेटीज है, वो तो चीज तुरंद बन करने आज से ही और जिनको नहीं है डाइबेटीज, तो भविश्य में ये बीमारी ना आए इससे लिए आप गुडखाते हैं आगे चलें, और एक बीमारी के बारे में बात करता हूँ हमारी शरीप में एक खराब बीमारी है, उसका नाम है हाई गुड़ ट्रश्र, रख्त का उंचा दबा, ये बहुत खतरदान बीमारी है किसी की भी जान ले सकती है इस बीमारी के कारण अखसद लोगों को हर के पथा गाल जाता है काडियक अरस्ट हो जाता, ब्रीं हमरेज हो जाता है परलेसिस हो बातہ है इसलिए इस बीमारी को ठीक होना बहुत जरूरी आप दूने इसको ठीक कैसे करें इसके लिए तीन तो प्रानायाम करना है, पहला प्रानायाम बस्त्रिका, दूसरा प्रानायाम कपालबाती, तीसरा प्रानायाम अनुलो मिलो, बस्त्रिका करना पांच मेंने, कपालबाती आदर विंटे, अनुलो मिलो आदर विंटे, तो तीन तो प्रानायाम करना हाई बीपी और इसकी जो दवा है आयन देट की वो अपने घर में ही है उसका उप्योग करना उस दवा का नाम है दाल चीनी ये दाल चीनी जो हम अपने घर में मसाले के उप में इस्तेमाल करते हैं ये हाई पीपी की बहुत अच्छी दवा है कैसे उप्योग करें दाल चीनी को धूप में सुखा लो दो चार देट और जब वो सूप जाए तो उसको पत्थर में पीस के पाउडर बना लो तो दाल चीनी का पाउडर बनी है इसको शहद मिला के गरम पानी के साथ खाओ आदा चम्मस दाल चीनी पाउडर आदा चम्मस शहद दोनों मिलाओं गरम पानी से सबेरे खाली पेट खौँ इससे हाई ब्लड प्रेशर बहुत जल्दी ठीप हो जाए अगर कोई व्यक्ति ये कहीं कि शहद नहीं है घर में तो खाली ताल चीनी पाउडर गरम पानी से खाल तो शहद थोड़ा महगा है गरीब आद में नहीं खरीद पाते उसको तो आप आदा चम्मस दाल चीनी लेलो और गरम पानी में मिलाओं पीलो या पहले पाउडर खालो पीछे से गरब पानी पीए इससे भी हाइब्रड प्रेशर ठीक हो जाए और एक अच्छी दवा बताता हूँ हाइब्रड प्रेशर के लिए उसका नाम है मैथी दाना आदा चमच मैथी दाना लेड़ो और एक गिलास गरम पानी में रात को इसको मिला जाए मैथी दाना आदा चमच उस पानी को पी लो और जो मैथी दाना है उसमें उसको चबा के खा लो तो इससे भी हाइब्रड प्रेशर बहुत जल्दी ठीक होता है बहुत अच्छी दवा है ये हाइब्रड प्रेशर और ये जो मैथी दाना है ना इससे डाइबिटीज भी ठीक हो अगर किसी को hybrid pressure भी है और diabetes भी है उसके लिए तो यह बहुत अच्छी दवा है दोनों बीमारियों को यह ठीक करता है तीसरी एक दवा है अपने घर में hybrid pressure के लिए वो दवा है अर्जुन की छाल अर्जुन का पेड़ होता है आप सबीने देखाओगा 36 गड़ में तो हर जबें मिल जाते हैं अर्जुन के पेड़ में च्छाल उतरते हैं च्छाल तो आप समझते हैं पेड़ का जो तना होता है उसमें से सूखी लपड़ी निकलती है उसको च्छाली कहते है उसको धूप में सुखा ले बजार में भी ये मिल जाती है अर्जुन की च्छाल 20 से 25 रुपई किलो मिलती है तो अर्जुन की च्छाल धूप में सुखाएं दो तीन दिर में सूख जाती है फिर पथर में पीस के उसका पाउडर बनाएं और उसको आधा चमच गरम पानी के साथ खाएं आधा गिलास गरम पानी आधा चमच अर्जुन की चाली बहुत अच्छा होता है कि पानी में इसको डालते हैं अर्जुन की चाली को और उसे गरम कर लें उबारी दें जैसे चाय बनात वैसे अर्जुन की चाली की काड़ा या चाय बना कर उसे प्लिये तो उससे northern pressure बिल्कुल liberty जाया और ये जो अर्जुन की चाल है ये हिर्दय के वीमारी को भी ठीड करती है, जैसे हमारे हिर्दय में करीबार ऐसी विमाली आ जाएं जिससे ब्लॉकेज बढ़ता हो डॉक्टर कहता है ओपरेशन कराओं ब्लॉकेज हो गया है अब ओपरेशन आपकी जभुरत ने आप अरजून की छाल का पाउडर आधा चमच गरम पानी के साथ खाते रहो तीन-चार महने में हिर्दय का ब्लॉकेज भी निपन जाएं बहुत अच्छी दवा है यह अरजून की छाल और एक अच्छी दवा है अपने घर में हाईब्रेट प्रेशन के लिए वो दवा है लॉकी का रस भी हो लॉकी है हम जो खाते हैं सबजी के रूप में उसका रस निका देना और एक कप लॉकी का रस रोज सबेरे खाली पेट देना नाश्टा करने से एक गंटे पहर है जब लॉकी का रस निका देना तो उसमें एक साउधानी रखनी है कि उसका जो छिल्का है वो ना निका देना चिल्का नहीं अटा देना इसकी सारी ताकत उसके चिल्के में है और अगर उन्हें छिलका हटा दिया तो लौकी बेका ले इस विए लौकी का रस निकाले छिलका हटाए गई अब रस निकाल लिया उसको पीना एक कब सबेरे खाली पे नाश्टे से एक अगर आप लौकी के रस में थोड़ा धनिया पत्ता पुदीना पत्ता तुल्सी पत्ता ये मिलाएं तो और अच्छा होगा पाच्छे पत्ता धनिया पाच्छे पत्ता पुदीना पाच्छे पत्ता तुल्सी और तीन चार गोई विर्च मने काली मिर्च ये सब पीस हैं धनिया, पुदीना, तुलसी, काली मिर्च पीस के और उसमें डाल दे किसमें लौकी के रस में और उसको पी तब ये जो लौकी का रस है ये आपके हिर्दे की बीमारियों को भी पूरा ठीक करते सबसे अच्छी दवा है हिर्दे की बीमारियों अगर आपको डॉक्टर कभी ऐसा बोले कि आपका दिल बहुत कमजोर है तो उनकी सबसे अच्छी दवा है ये लौकी का रस कमजोर दिल बादा अगर आपको डॉक्टर ने बेता कि हम आपको हाई डी पी के लिए और एक अच्छी द्वा बताता हूं आपको हाई बीपी के लिए वह ड़ा है बेल पत्र के पत्ते हम जो बेल पत्र के पत्ते शंकर भगवाल को अर्पित करते हैं वो बेल पत्र के पत्ते हाई ब्लड फ्रेशन की बहुत अच्छी दवा है। कैसे उपयोग करें इसका पांच बेल पत्र के पत्ते ले लें, पत्थर में पीस करें, उसकी चट्नी बनाएं और उस चट्नी को एक गिलास पानी में डाल की गरम करें। और पानी को इतना गरम करें कि पानी आधा हो जाए। फिर उसको ठिला करके पिये। इससे हाई ब्लड प्रेशर सबसे जल्दी ठीक होता है। जो लोगों को बीस-बीस साल से हाई बीपी की बीमारी है, वो दो महिने में ही ठीक हो जाती इससे, बेल पत्र के पत्ते से। और ये बेल पत्र का पत्ता बहुत कामका है, ये हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करता है, ये डाइबिटीस को भी ठीक करता है, ये हाई ब्लड प्रेशर और डाइबिटीस को ठीक करता है, यही बेल पत्र जो है कॉलेस्ट्रोल को भी ठीक करता है। और यह जो बेज़फत्र है न यह मुटापे की बीमारी को ठीक करने की सबसे अच्छी दबाएं अगर किसी को ऐसा लगता है कि बजन जादा हो गया मुटापा बढ़ भी खंकर बीपी भी ठीक कर देता है शुगर भी ठीक कर देता है ट्राइगलिसरेल ठीक हो जाते हैं पेट को भी ठीक कर देता है यह जो बेल पत्र है एक तो तरीका मैंने बताए कि इसको पत्थर में पीछ के पानी में गरव करके पिया और अगर आप चाहें तो सीधे चबा के भी उखा सकते हैं अगर दांत अच्छे हैं न तो पांच पत्ते बेल पत्र के मुह में चबाओ चबा के पीछे से गर्म पाली पी रोज सुगए खाली के बहुत बढ़िया काम आता है मेरा आप से एक छोटी सी दरखास्त है निवेदन है कि जब आप शंकर भगवान के मंदिर में जाते हैं और ये बेल पत्र का पत्ता चढ़ाते हैं तो उसको मंदिर में छोड़ना नहीं बेल पत्र को शंकर जी को इस पर्ष कराके उसे वापस ले आना क्योंकि वो आपकी दवा है हम क्या करते हैं मंदिर में छोड़न देते हैं पुजाली उसको दूसरे दे निकठा करके कच्छे की पेटी में फेट देते हैं मैंने एक बार हिसाब निकाला था कि भारत में श्रावन का महीना जब आता है सावन का महीना तो उसमें जितने सोंबार आते हैं सभी सोंबार को भारत रासी हजारों मीट्रे टन बेल पत्र चलाते हैं और वो सारा बेल पत्र जो है कूड़े के डिब्वे में चला जाता है मैंने हिसाब जोड़ा था कि सावन के महीने में जितना बेल पत्र हम शंकर जी को चढ़ा कर क कच्रे के डिब्वे में फेटते हैं अगर उतना बेल पत्र कठा कर लें तो बीस करोड भारतवासियों का हाई ब्लड प्रेशर ठीक कर सकते हैं इससे तो बेवी आप से ये विल्टी है कि आप जब शंकर जी के मंदिर में जाते हैं तो बेल पत्र उनको इस पर्श करिये और वापस लेआए और खाली के ये शंकर जी का प्रसाध हैं आप मंदिर में छोड़ते हैं ये शंकर जी के तो काम का है नहीं क्योंकि ना शंकर जी को हाई बीपी है ना लोग भी पी है और ना उनको कोई डियाटिटीज है ना उनको शुगर की वीमारी है ना शंकरजी का पेट मितला दुआ है ना उनका कोई मोटापा है तो उनके किस काम का उनोंने तो आपके लिए दिया है यह शंकरजी का प्रसाद है इसको जो है ना बेकार मत करो बहुत कामची चीज़ है ठीक है? आगे चले और एक बढ़िया दबाब बताता हूँ आपको high BP के लिए कोई भी पिएगा उसका high BP ठीक होज़े और ये जो गोमुत रहना ये कई विमारी ठीक करता है high BP तो ठीक होता ही है गोमुत पीने से diabetes गोमुत पीने का दर्द ठीक होता है गठिया, संदिवा गोमुत पीने तो कमर का दर्द ठीक होता है कंधी का दर्द ठीक होता है गोमुत पीने तो चक्र आना बंद हो जाते है सिंग का दर्द ठीक होता है गोमुत पीने तो दमा अस्थमा ठीक होता है एक अगेला गूमूत्र पीने से 48 बीमारियां ठीक हो जाते हैं इसलिए गूमूत्र बहुत अच्छी होगा इसको आप जरूर पीना आप इसको जब पीएगे ना तो दो सांधानी रखना इसमें पहली सांधानी ये रखनी है कि गाय मूत्र जब पीने को लेंगे तो वो गाय देशी होनी चाहिए जिसका मूत्र पी है हवारे भारत में दो तेरह की काया है एक देशी और एक विदेशी विदेशी काय मने जर्सी गाय, डोलिस्टियन, फिष्रीजयन उसका मुत्र मुत्र में है जो देशी गाय है उसी क भरेज़ अब आप यह कहोते पहачान कैसे करें देशी काय कौन सी विदेशी काय तो जो देशी गाये होती है ना उसकी पीठ पर ऐसे कंधा निकला गेता है। जिस गाये के पीठ पर ऐसे कंधा निकला हुआ है वो देशी गाये। और जिस गाये के पीठ ऐसे सपाठ है वो विदेशी गाये। तो विदेशी गाये का मुत्र में लेए। और दूसरी सावधानी ये रखने हैं कि जब गाय का मूत्र ले ले तो वो गाय गर्भुवती नहीं होनी चाहिए, अगर गाय गर्भावस्था में हैं तो उसका मूत्र नहीं पीना, वो नुकसान करता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कुमारी गाय का मूत्र पी हो, जो गाय मा नहीं बनी उसका मोत्र पी बचली बाच्छी कहते हैं बचली कहते हैं उसका एका मोत्र पी सकते हैं और ताजा पीमा सबेरें खाली पेड आधा कब जागाने कितने दिन पी सकते हैं दो-तीन महिने दो-तीन महिने गुबुत्र पीने से हर विमारी की कोचे हैं हर एक बिमारी अरतालीस बिमारी हैं बहुत जन्य पीपन तो आप इसका दिहान दोखिया और ये गुबुत्र की कई दवाएं हैं जो मैं पताना चाहता हूँ कि जैसे आँख की कोई बिमारी है, आँख, आँख से दिखाई कम देता है, मुतिया बिंद हो गया, काला पानी हो गया, रेटिने रिटेच्मेंट हो गया, आँख में जो है ना रात को नहीं देफता, जिसको नाइट ब्लाइंडेस कहते हैं, किसी को दिन में नहीं देफता, किसी को दूर करने कि था ये आँखों की सब बीमारी गोमुत्र से ठीक हो जाता क्या करना, आँख में ताजा-ताजा गोमुत्र एक एक बूंद डालना वो एक डॉपर आपा है ने डॉपर, जिससे हम दबा लें देना वो ड्रॉपर में गोमुत्र बनके आंख में डाल नहीं थे को आंख का हरे एक रोब इससे छीप होई मैंने तो हजारों रोबों को ये गोमुत्र आंख में डलवाया और उनके चश्मे उतरवा दे इससे चश्मा उतर जाए कोई भी आंख में गोमुत्र डाले चार-छे में ले चश्मा राम सुन गर जाए तो आप इस गोमूत्र को आख में भी डाल सकते हैं और यही गोमूत्र अगर कान में डाले कान में तो कान की रोग ठीट कर देड़ा है जैसे किसी व्यक्ति को सुनाई लेखिए को कान में ऐसे मवाद निकलता है यह कान में फोड़े कुची हो गए तो आप एक-एक भूम गाय का मूत्र कान में डाल दो सब कान की विवारी ठीप हो जाए अगर आपको कान में भवत तेज दर्द हो रहा है तो आप इतना ही करना कि गाय का मूत्र एक भूम कान में डालना दर्ड आपका एक मिनट में ही ठीक हो जाए एक ही मिनट में कान का दर्ड ठीक हो जाता है तो ये गोवमु दरबी भी सकते हैं आँख में भी डाल सकते हैं कान में भी डाल सकते हैं कुछ और दभा बताता हूं आपको इन भीमारी है low blood pressure खूल का दबाव जब कम हो जाता है इसकी एदो पैथी में कोई दबा नहीं है लो ब्लड ट्रेशर की लेकिन अपने घर में इसकी बहुत दबाएं है आयोड़ेट की लो ब्लड ट्रेशर की सबसे अच्छी दबाव है गुड़ गुड़ खाऊ दो और गुड़ कैसे खाएं पानी में घोली के एक गिलास पानी 20-25 ग्राम गुड़ पानी में घोल दो फिर उसमें नमग डालो नमग और फिर इसमें नीबू का रस में छोड़ो और इसको पी होता है इससे लो बीपी सबसे जल्दी ठीक होता है और एक दूसरी बीमारी है लो बीपी के लिए अंगूर का रस पी और नमग डाल के एक कप अंगूर का रस और नमग डाल के पी इससे लो बीपी ठीक होता है अनार का रस ये भी लो बीपी को ठीक करता है एक का पनार का रस्पी और नमग डाल के इससे भी लोगी पीठी पहता है। संत्री का रस्पी और मुसंभी का रस्पी और नमग डाल के इससे भी लोगी पीठी पहता है। खजूर खाओ खजूर इससे बहुत जल्दी लोगी पीठी पहता है। एक और अच्छी दवा है लो बीपी की, मिश्री खाओ मक्कन में मिला के, मक्कन मिश्री, दोनों मिला के खाओ, इससे बहुत जल्दी लो बीपी ठीक हो, लो बीपी की और एक अच्छी दवा है, दूद में घी मिला के पिया, एक गिलास दूद और एक चमच घी, इससे लो बी विपी की सबसे सस्की दवा है, अगर कोई व्यक्ति बहुत गरीब है और वो नहीं दवा खरीद सकता, तो उसको बोलना कि खाली नमक को पानी में मिलाके ही पीता रहें, इससे भी लोग विपीता है, एक गिलास पानी और दो चुटकी नमक, दिन में दो तीन बार पिये, आगे चलें, कुछ और बीमारियों की बात करें, हमारे शरीर में च्छाती की बीमारी हैं, जैसे दमा, अस्थमा, ब्रॉंकियल, अस्थमा, टुबर्कुलोसिस इसके लिए, एक दवा तो मैंने बताई, गोबूत रफियों, आधा कप, इससे चींप होगा, और दूसरी दवा है, दाल चीनी और शहर, ये मिला की गरम पानी के साथ खौँगा, आधा चिंप दाल चीनी, आधा चिंप शहर, रोज गरम पानी से, और किस दवा बताता हैं, पेटी, हमारा पेट खराब होगा, दस हो जाए, डायरिया हो जाए, बीसेंट्री हो जाए, तो क्या दवा है? सबसे अच्छी दवा है जीरा, चबा चबा के जीरा खौँगा, पेट खराब गरा दस तो गए, बार बार टॉइलेट जाना पड़ रहा है, आदा चिंप जीरा ले लो, भूमे डाल के चबा चबा के खाओ, और पीछे से पीलो गर्म पानी, ये तुरंट दस्त बंद कर दें, और ये एक बार ही खाना बार बार में उतनले ठीक हो जाए, और एक अच्छी रवा है हमारे भर में, वो क्या है, ये जो कच्छा गूद होता है, बिना गर्म किय हुआ, आदा कब कच्छा गूद ले लो, उसमें नीबू निचोड के जल्दी से पीलो, क्योंकि दूद में नीबू डाले ना तो दूद फटेगा, फटने से पहले पी ना इसको, अंदर जाके फटना चाहिए, पेट में, तो नीबू डालते ही तुरंट पीलो, ये सबसे चल्दी ठीक करता है दस्त, इतनी खराब इस्तती है अगर किसी की, कि हर पांच मिनट में वो टॉइले जा रहा है, तो आप उसको कच्छे गूद में नीबू ने चोड़ के पिला दो, दस मिनट में ही ठीक हो जाए, बहुत अच्छी रहा है, अब इसका कुछ उल्टी बात कर, पेट साफ नहीं होता अगर किसी का, कबजियत रहती है पेट में, खुरी के पाखाना नहीं होता, टटी खुरी के नहीं आती, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए सबसे अच्छी लवा है, अजवाइन खो, ये जो अजवाइन है ना, आदा चमच अजवाइन, गुड़ मिला कर, एक चमच गुड़, आदा चमच अजवाइन, दोनों मिला के चवा के खाओ, पीछे से पानी पीलो, गरम पानी, और ये हमेशा रात में खाना, सूते समय, तो सबेरे उठते ही पेट साफ करने के लिए, त्रिफला चुन खाओ, त्रिफला, त्रिफला चुन तो आप जा एक चमच त्रिफला चुन, गरम पानी से पूई भी खाएगा, तो पेट तुरन साफ होगा, रात को खाना चाहिए, सुवर पेट साफ होगा, और एक अच्छी दवाह है पेट साफ करने के लिए, अनार का रस्पियो, एक कपरोज, पेट साफ होगा, अंगूर का रस्पियो उससे पेट साफ होगा, मुनक्का चबा चबा के खाओ, मुनक्का या किश्मेश रात को पानी में डाल दो, सबेले उसको चबा के खाओ, पीछे से वही पानी पीए, पेट बहुत साफ होगा, और एक बढ़िया दवा बताता हूँ, बिल्कुर ठोकट की, जब आप खाना ख खाने को धीरे धीरे चबा चबा कर खाते हैं, उनको कभी भी पेट की बिमारी में जाते हैं, आप पुछोगे कितना चबाना चाहिए, रोटी का एक टुगडा मुह में रखो, और बतीस वार चबा, हमारे बतीस दांत है ना, तो बतीस वार चबा, धीरे धीरे जितना चबा खाओंगे कमें कितने अच्छा एक पैट और बाटी स्टय रहता है। पानी बात होता है, गठिया होता है, पेठ खराब होगा, अबजियत होगी, कॉंस्टिकेशन होगा, ये गठावट पानी पीना चाहिए, पानी को घूप घूप पीना चाहिए, जैसे चाय पीते हैं, ऐसे पानी पीना चाहिए, दूप पीते हैं, गरम दूप ऐसे पानी पीना तो पानी को भूब भूब प्यों पखाने को खूब तीनों को मिला लो पाउंडर बना के और इसको गरण पानी से लिदो एक चमच रोज सुगे खाने के तो गठिया का दर्ध ठीक कर देगे दो-तीन महीं में ठीक हो जाए गठिया के दर्ध की और एक अच्छी द्वा है अपने घर में या घर के आसपास कहीं मिल जाएगी एक पेड होता है उसको हम कहते हैं हारसिंगार और कुछ लोग उसको कहते हैं परीजात ये जो परिजात और हारसिंगार का पेर है इसमें छोटे-छोटे सफेद फूल आते हैं सब जमीन पर बड़ी मिलते हैं ये है हारसिंगार का पेर इसके पांच पत्ते तो पत्थर में पूसके उसकी चटनी बनाओ और एक पिलास पानी में इतना गरम करो कि पानी आधा हो जाए फिर उसको ठंडा करके पीड़ो ये गठिया रोकी सबसे अच्छी नहीं अगर किसी को बीस साल से गठिया रोकी साल से तो इसी से ठीक हो और दो मन्ये में ठीक हो इस नहीं मेर आदमी नहीं नहीं दोगा जी और एक दमा बताता हूँ गठिया रोकी और एक अच्छी दभा है जो पान में चूना खाते हैं ना ये इसी गठिया बताता है कैसे खान के गेहू के दाने के बराबर चूना दही में दिलागे खाएं आदा कब दही और गेहू के दाने के बराबर चूना दही ताजा होना चाहिए खटा है और अगर दही नहीं खा सकते किसी कारण से तो चूने को दाने मिला के खाओ एक कटूरी दाल और गेहू के दाने के बराबर चूना और ये चूना खाने का तरीका है पानियों में मिला के पीलो एक गिलास पानी और गेहू के दाने के बराबर चूना तो चूना खाओ, तो घटिया, पुटे कदर, कमर कदर, कंदे कदर, जोडों कदर, सब ठीक है और ये जो चूना है ना, ये सबतर बीमारियों में काम आता है मालिया अकेला चूना सबतर बीमारियों ठीक कर दे जैसे किसी को बहुत खतरना की रोग होता है, जॉन्डिस, पी लिया, हैपिटाइटिस उसकी सबसे अच्छी दवाह है चूना, जिनको पी लिया हो जाता है, उनको गन्ने के रस में चूना पिलाओ एक गिलास गन्ने का रस ले लो, गेहूं के दाने के बोई लाद और यही चूना बहुत अच्छी दवाह है, हमारे किसी भी ऐसे भाई को, जिसको दीर में शुक्राणों नहीं बनते नपन सकता की दीमारी अगर किसी को है, दीर में शुक्राणों नहीं बनते ऐसे किसी भी भाई को कहो कि गन्ने के रस में चूना भी है एक गिलास गन्ने का रस गेहूं के दाने के बराबर चूना भी है लबाई नहीं बढ़ रही है, उनकी बहुत अच्छी दवा है ये चूना कैसे खाएंगे? गेहूं के दाने के बराबर चूना दही में मिला को खाएंगे और ये चूना क्या करता है? ऐसे कुछ बच्चे अगर आपके घर में हैं जो मद्धी मंद्ध है, मानसिक रूप से कमजोर है ये उनके दाने के बराबर चूना दही में मिला के खिलाओ, दो तीन साल खिलाओ, बुद्धी बहुत अच्छी होते है, इस मुर्ण शक्ती बहुत प्रढ़ती है अगर आपको मुँ में ठंडा गरम पानी की शिकायत है, कभी पानी बहुत ठंडा लगता है, कभी गरम लगता है, तो इसकी सबसे अच्छी दवा चूना है चूना पानी में गोरी के पीओ, दही में मिला के खाओ, मुँ में ठंडा गरम पानी नहीं लगेगा और ये चुना बहुत अच्छी दवा है हर ऐसे ग्रती के लिए जिसके नाफुन खराब है जिनके नाफुन खराब है उनकी दवा है चुना और ये चुना बहुत अच्छी दवा है ऐसे सब नौजवानों के लिए जिनके मुहां से निकलते हैं चेहरे में वहां से निकलते हैं की लिकलते एं उसके सब से अच्छी दवाय। माताओं को एक बात चाता हूँ कि हमारे धर में जब किसी माँ की उपर 50 वर्ष पुरी हो जाए और उसका मासिक धर्म बंद हो जाए तो उसको चूना सब से अच्छी हो जाए। जिन माताओं का मासिक दर्म बंद होता है उनको चूना खिलाना चाहिए गेवों के दाने के बरादर दही में नहीं तो दाने नहीं तो पाने और यह चूना जो है ना हर उस मां को देना चाहिए जिसको गरभा वस्था में बच्चा होने वाला है जो मा गर्वबती है वो सभी को चूना खिलेगे क्योंकि गर्वबती मा को सबसे ज़्यादा जरूरत होती है केल्शियन के और चूने में सबसे ज़्यादा केल्शियन और गर्वबती मा को चूना खिलाना चाहिए अनार के रस में एक का पनार करस और गेहों के दाले के बराबर चूना रोज दीजे, लगाता नौ महीने तक दीजे तो चाहँ फाइदे होगे पहला फाइदा होगा कि बच्चे के जन्म के समय माँ को कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा फाइदा ये होगा कि जिस बच्चे का जन्म होगा वो बहुत स्वास्थ होगा तन्दोस्थ होगा और तीसरा फाइदा ये होगा कि जो बच्चा पैदा होगा वो बहुत इंटेलिजेंट और बहुत होशेया है जिस बच्चे की माने चूना खाया है वो सब इंटेलिजेंट होते हैं बहुत बुद्यान पर चौथा सबसे बड़ा फाइदा है कि बच्चा को जन्दी गंधीर बीमारियों में नहीं ठसे बीमारियों में नहीं दौए जीवन तरस्वस्त रहेदाते तो हमारी सब माताओं को ये बात मालूम हो तो अच्छा है आप सब करादें कि जब किसी मां को बर्बावस्ता है एक का पनार करस अभी साथे लगाता है नौ महीने तक हाँ ये जो चूना है न ये कई और भी माली ठीट करता है जैसे आपको चम्री का रोल है खाज, खुजली, इदार, सुराइसिस एक बहुत खराब रहुता जिसको सफिर दा कहता है और अगर किसी को आपकों की रोशनी कम हो रही है तो उसको कहो चूना खाए बहुत रोशनी अच्छी रहती आँखो ये जो चूना है न मैंने आपसे कई भार कहा सब तक विमारियों में काम रहा है बहुत अच्छी रहा है मेरा लेक सुझाओ है आप सब लोगों को कि आप अपने घर में जो पीने का पानी होता है न पीने का पानी उसमें रोशनी चूना मिला दो जो भी पानी पिएगा सब को चूना मिलेगा दस लिटर के पानी की ठनकी है या घड़ा है उसमें यहूं के दस दानी के बरावर चूना मिला दो क्या होगा जो भी पानी पेगा सब को मिलेगा कैंशो 20 लीटर का पानी का अगर टंकी है तो गेंगे 20 दाने के बराबर चूना मिलादा ये चूने से क्या होता है शरीम की हट्डी मजबूत रहती है खून जादा बनता है मास और खून का संतुलन बना रहता है चूना खाने से रोश्य आप में अच्छी रहती है आप जानते हैं वो ग्राइब वाटर कुछ नहीं है चूने का पानी है अकसर बच्चे होते हैं न तो ग्राइब वाटर बेदेते हैं चुप हो जाते हैं बस इतना ही है कि ग्राई वोटर के नाम पर महरा गिलता है तो चूने से फानी बनानों तो दुब्रीकल सस्ताा सब को चूना खाना चाएगे बस एखी विर्ठी चूना नहीं खाएगे जिनको बेट में पत्थरी है वह चूना नहीं खासको पत्री की बीमारी है तो चूना नाखा और पत्री दो जगे होती है पेत में एक तो होती है तिप्त की थैली में गौल गड़र में और दूसरी होती है मूत्र पिर्द में या कभी-कभी हो जाती है किट दी में गुर्दों में तो पत्री की बीमारी में छोना नहीं का सकते हैं। फिर आप बोलेंगे पत्री की बीमारी कैसे छीप करेंगे। पत्री की बीमारी घर में छीप करने हैं। तो इसका सबसे अच्छा तिलाज है सेव का रस्पे। सेव है ना सेव एपल इसका रस्पे। और सेव का छिलिका मत उतार। छिलिका रखते हुए उसका रस्प पार। और एक कब रस रोज सुबह खाली पेट खीट। चार छिल महीं में किसी ने भी सेव का रस्प दिया। तो उसके पित्त की थेले की पत्री फूह भी ठीट हो जाए। और अगर गुर्दे में पत्री है तो अगरड़ प्री है तो उसकी दबा है गुमूत रोजपी तो सुबह सुबह तीन-चार महीने में पत्री फूट के लिए लिए और कुछ दबाएं बताता हूं। जैसे सिर्की कुछ बीमारियां माथा दर्द हैं। सिर्में चक्कर आता है। सिर्में दर्द होता है। तो इसकी सबसे अच्छी दबाएं गाय का धुमू कैसे उप्योग करना। गाय का धी गरम करें हलका। और गरम करके उसको एक-एक बूम नाथ में डानके सो जा। राज को सोते समय गाय का घी हलका घरम करके एक एक बूम दोनों नाख में डालके सो गोगे इससे सिर्फ गर्द बुल्कुल ठीक होता है और गाय का घी नाख में जब डाले ना तो नाख से खून निकलने की बिमारी तुरंट ठीक होते हैं कई लोगों के नाख से खून निकलता है उस बीमारी की सबसे अच्छी दवाद गाय का घी और एक बीमारी में काम आता है गाय का घी ऐसे लोग जिनको बारवार सर्दी और जुकाम होता है उनको कहो गाय का घी नाख में डाले के सो ही सबसे जुकाम बहुत ज़र्बी ठीक होता है और ऐसे भी कई लोग हैं जिनको नाख में हड़ी बढ़ जाती है मास बढ़ जाता है उसकी दवा गाय का घी हलका गरम करके एक एक पून नाख में डाले के सो कई बार ऐसे लोग हैं जो रात को सोते समय नाख से अवाज लिखाईते हैं जिनकी नाख बच्चती है और बहुत अवाज आती है उनको बोलो गाय कर ही नाख में डाले के सो बहुत अच्छी दवाज एक बहुत खराब बिमारी होती है साइनस साइनस की बहुत अच्छी दवा है गाय कर और एक बिमारी है इस्नोफीलिया इसकी बहुत अच्छी दवाज एक उसकी बहुत अच्छी दवाज खराब और एकर इस्नोफीलिया तो उसकी दवाज गाय कर बहुत अच्छी दवाज एकång और एक अच्छी दवा बता दो एक बहुत खराब बिमारी होती है sinus sinus ते बहुत अच्छी दवा है काई कर और एक बिमारी है अस्नोफीलियas उसकी बहुत अच्छी दवा नाक से छीख बहुत आती है उसकी बहुत अच्छी दवाह दाए करे, और इगर किसी को लखवा मार जायक करने से सो तो उसकी भी दवाह दाए करे, बहुत अच्छी दवाह दाए करें, और ये अच्छी दवा बताता हूँ ये गेंदे का फूल है ना ये बहुत अच्छी दवा है शरीर में कहीं भी चोप लगे और खून निकले तो इस गेंदे के फूल को पीस कर चटनी बना कर लगा तुरंद खून निकलना बता है और अगर शरीर में कहीं घाओ हो गया है चोट का तो इस गेंदे के फूल तो पीसो वो मूत्र में और चटनी लगा गाओ भाओ बहे जाता हूँ और ये दवा बताता हूँ किड्नी खराब हो गया है किड्नी फेल हो तो क्या करें दो चमच नीम के पत्ते का रस सुवए पीम और दो चमच पीपल के पत्ते का रस सुवए पीम जब किड्नी खराब हो तो इतना बताया आपको कुछ पूछना है तो पूछों मालिक दे दो मालिक दो मालिक दो मैं चूँ में कोई खाना है नहस्तार नहस्तार इतनी सब आपने जो मालव को ट्रीक करने की दवाईया बताई हाला कि जिसने लिखा, रख में लिखा, जिसने सुना, वो लिखनी पाया, हमारे पुस्त लाजिवों के लिए लावर्ण होगी, कितने ही जितने की आज आज आप बता रहे हैं त्यर्चत, इसे बस रहे हैं और ये पुस्तक पतंजली चिकत साले में नहीं थी, आप कभी भी जाएंगे पतंजली चिकत साले में और उनसे कहेंगे कि हमको जड़ी बूटी रहस से पुस्तक दे दो, वो दे दे दो, उसमें ये सब जान करिये, मैंने बताया उससे भी जाना है अगर जुन्न ने बताया आपको थोड़ी बेर पहले गेहुं के दानी के बरावर चुना, रूच दही में इलाके खाना, ये दाना, ये पाना कांठ दो तरह की होता है गांट दो तरह की होती है शरीर में एक तो गांट होती है जिसको बिनाइन ट्यूमर कहते हैं और दूसरी मेलिगन ट्यूमर बिनाइन ट्यूमर मानें जो कैंसरी गांट है तो उसके लिए गोमुत्र में फंदी मिलाके पिया आधर कप गोमुत्र आधर चमच फंदी ये दोनों मिलाएं और गरम करके पिया आधर में ये मेरे खाता के दो बत्य हैं उनके दोनों रड़ों के दोनों दोनों किभी आप हैं दोनों के हैं तभी पैर्डिसिस पर आंपर में चाले हैं कि अक्ते में एक या दो बात आएंडिस स्रेमा पर में उनको इसतरा कि आधर पाहिए प्या दोनों परकी वाद इना कोसिश करते हूं तो इंग आधर आधर खाने कितार फिसे रामिसी दिलेमानी कर्मातोर ने आपका नीव पत्ते करस, फीपल पत्ते करस, दोदो चम्म सोजय शाम दीजे, और प्राणयाम करें, अनो लोग मेंड़ो। एक भुविना मैं करेंगो, सुरोता बुद्धों से, पत्ते धात करा करनें, हम आपता करेंगो। अधियो, मेरा जवाई में ख़राब है, डाक्कर अप्राइशन के लिए हो, क्या करना जाएगो। आपको जो है, मैंने हार सुनगा, पत्ते का कावला बताए, पांच पत्ते तोड़ कर, पत्थर में पीस कर, पानी में इतना उबाले कि पानी आभा हो जाए, फिर उसको ठोड़ा करें। पूल जाते हैं। कई व्या कंचिने ची व्याएटो जोएवे से एगत बहुत प्रवा जोने.. यादा सचिए उना प्रजाना गिलाए, गिनमुंगा दाने के बरावाई चिए, तर्दीने दाने के रोज किलाए तो दो पत्ते थो लो 5 आज़ शीषम के पत्ते थो लो 5 आज़ गाल चाल को तो दो पत्ते सीधे चबाते खाते खागे रोस्तो बैर पाइस की सबसे अच्छी दवाह है कुई कारस। कुई देरबार्थ की रोज। पॉड़न सब। मैं आपसे कीवास तेरा दबारे हैं किस्त्री ध्यान कारे देनी कारण। सिकल सरी की सबसे इच्छी दवाह है अनार का रस एक कप। नगे उमर जो को नहीं है। ब्रेंट उमर भी ब्रेंट उमर भी ठीक होगा। ब्रेंट उमर के लिए आप जो है ना। गारे मूत्र में सर्प गंधा मिडाके पिडा है। मिर्गी की सबसे अच्छी दवार रात को गारे काधी नाथ में डाल के सुआ। और किसी सच्छन को कुछ सवाल पूछना हो। अच्छन को कुछ सवाल पूछना है। मैंने बोला गाए तक ही कुछ करके जोनों नाथ मेटा। मेरी पत्री का राष्ट में गांट हो रहा है। उनको बोलोग चूना था है। कवट कर जाएगी। पतानी जो पीपिक में जुटत के राष्ट सेवाद के समातित मानी जी। मेरा एक छोटा सा प्रत्रा है कि अभी राष्ट में सबसे बड़ी स्क्रमा की मारी भश्टय चारता है। कि अब उसका उत्यावाद है। इसका उतर दूँगा इसके पहले कुछ और पूछना हो तो पूछें। नमस्ते गिया। शराब पीन सर्थ पीने बाद शराब पीनी की पहरी है। जो शराब पीते हैं उनको बोलिये अदरब चूसे। सुबै से शाम उतर भी चूटे। इसके लिए मुझे उनकी रिपोर्ट्स देखने पड़े। अगर ऐसी स्थती है तो उनकी रिपोर्ट्स मुझे दिखा दीजिए फिर में पता हुआ। राश्तों के खड़े हुए सच्चान वर्मा से निवेदें है। कि अपने वहनों को किनारे करें ताकि जाने आने जाने कोई और रोग मतों। आप सभी से निवेदें। आप ऐसा करिए अपने घर में दवाब में। गिलिस्रील गुलाब जल ये बुकरस। ये गिलिस्रील पजार के मिनती है। गुलाब जल पजार के मिनता नीवी तो है। इन तीनों को मिलाने की परावर मांकर। और रात को सोते समय मालिश करके सोगे। लगातार आप छिरात इनमें ये करेंगे बात की कुझा। दूसरा अगर आप एक कामाण करें तो और अच्छा होगा। गाय कभी दूद में मिलाके पिये। हर दे में चर्मच गाने का दी एक गिलास दूद। दोनों रात को सोके समय पीटे सोगे। और जल्दी ठीकों। सर्जी पराम, चाप पफ्रीते रोग्यों को पिलकुल प्युना होगा। सर्जी पराम, आपसे यह मुर्दे के लिए एक दोस्त हैं, जो हर्स्त मैंतुन करता हैं, उसे रोखने के लिए क्या करना चाहिए। अधा कि मेंतुन कि नीमादी इंड़ी जोस्त कक्त्या रचाइथ, इसको रोखने के लिए उसको बोलो गंड़े के रस्कार समें, चूना मिलाक के पीता ह। एक गिलास कंदे के लाइने उसमें थोड़ा रड़ मिलाएं फिर एक गियों के दाने के बराबर चुनना मिला के पीए अरे अम्मेजर इसकी बीमारी के लिए गैस्ट्रिक की बीमारी के लिए सबसे अच्छी दवा है अजबाइन अजबाइन को तवेडर भूठाने और उसको खाने के बार च्याहाते हैं प्रेश गवुथर तो उग्रत ना हो तो जो गवुथर जो उग्रत अब वा है तो जो गवुथर जो उग्रत अब वा है गोमोत्र को काच की बोतल में आप रख सकते हैं वो खराब नहीं होता है बस उसको भूप में नहीं रखना हूँ कभी भी खराब नहीं हो ताल वर सर्दी कहता है और सुबर चीट बहुत ज्यादा आता है ते भी उसको डाटरी कारती खाने पर इलर्जी बता है इसके लिए आख करता है नहीं हम कर जाता है नक जलीडी में हमकाग कर के तखना जाता है शुवेत प्रगर के लिए बहुत अची दवा है अशोग के पेल का प्ता है अशोक का प्रेड़ा आपसे लिए तो सुगत लेकर रहें ने कि जूअ कि ये तो शुवेत प्रगर ठीट है चूना जो है ना खाली पान में लगा के खाई लिगा, तो बहुत लाब खरेगा। तंभातु भी उसने डाल चाहिए। तंभातु बिल्कुल बहुत जढ़ है। कथा नहीं तंभातु है। चूने ना पान आख खाईगे, तो कमर कदर बिल्कुल गंजोर जाए। एक स्रोता बंदु का एक सवाल है उनका सवाल है कि उनको खासी के साथ बल्गम आती है इस बहुत अच्छी जवार है अपने घर में अद्रक करस एक चमच, पान करस एक चमच और शहर एक चमच ये तिनों मिलाखे हल्का गरम करके सबेरे की लाए खासी में ठीकों भी बल्गम आनाा में बल्गम कामुतर जो गिकता है और वो गूबूतर अर्ख है और वो गूबूतर अर्ख ऐसा होता है गायता गूतर गरम करके उसकी जो बाश को होती है, वो एकट्टी करते हैं, फिर उसको ठंटा करके बोताज में बढ़के आपको बेचने, तो ये जो गोमूत्र अर्ख है, ये गोमूत्र से अच्छा नहीं, जो सबसे अच्छा है वो गोमूत्र ही है, लेकिन अगर आपको किसी कारण से गोमूत्र नह डाल सकते हैं, ये बस Väreês कि पी सकते हैं।Ñ और गो मुत्र है, उसी पे आख में भी डाल सकते हैं। कांद में भी जातक वो शहर के ले सकते हैं और आधसकों है। जिशूद मी पाइडिय ले सकते हैं। तीनों बराबर मात्रा में मिलाते मसूरों पे रखन के अपिने मायोश्कत और एक घंटे बार के कुल लागों चार मेंने तो बच्चे हैं लेकिन उसको थोड़ा से सब्री लगता तो अस्पताल में अड्मिक करना पड़ा जाते हैं आप उस बच्चे को तो कुछ मत करो उसकी मा को कहो कि वो रोज चूना खाएंगा मा बच्चा दूलिख कीता है मात ऐकि तो मा को कहो कि वो चूना खाए जईवे तो फिर वो बच्चे को मिल जाएगा बड़ like और जो गाय के बैशनीन मेंicides ओंड़ उसको हम खेतनि कहें तो उसको पतोरे से चाहन दिजे तो आप चाहे तो चाहे तो चाहे तो चाहे और माँ चाहे वह पूछना हो तो बेखिया अतना सवा तर सकीगे वह पूछने से बहन होने से अप्पी इचे से जरम फानी पीट के सो जाएं सुगर उठते ही प्रट साथ हो तो यह अजवाई नो फिलाओ आदा चम्मच अजवाई एक चम्मच गुड राथ को खाते सो गरण पानी के साथ सुगर उठते ही प्रट साथ तो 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 किस्रों पहर जीद गयो और काव लगों यह जितने जवा पता है मिक्सर रूंको भी याज़े रिगे और प्रटा में प्रटा में करने से ही सब्लों कर दानों आप सब्सक्रों रहे हैं सब्सक्राइब करने आरे होंगे और भी कर देगे तो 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 तोड़ी अजवाई खाया को तब्रटा में के शिशिवर बाते रखो दूसरी एक दवा है सड़ा उफा केड़ा जब सड़ कहा था, तो उसको लगा उससे भी सुआ है सश्चित तो शाइब करने परती को दूप किस्तर में घाथ परती केसे और तो उसको जशनर को कर दोड़ी का ज़लती का सब्सक्राइब कर दोड़ी है ये जो शहिर्ट होता है परस माताओं मंने नहीं पूछा है सवा ही उतुमाँ मैं इंतिजार कर रहा है आप कूछ लेको अच्छा परकोथी बताल गया जब माताओं को मासिक ध्हमे दर्द सwnहों को । बहुत दर्द होता है द्हमे द्वाइब figure उसकी सबसे अच्छी दवा है गाय का घी आधा गिलास खोलता हुआ पानी और उसमें एक चमच गाय का घी मिला ये माताएं सब को बताएं क्योंकि बहुत तकलीफ होती है दर्द इतना होता है कि बहुत सारी माताएं बेहने तड़कती रहती है और वो जल्दी किसी दवा से बंद नहीं होता करें वो गाय के घी से ही बंद होता है खोलता हुआ पानी आधा गिलास और उनको हमेशा सर्गी अब जुखाम हो जाती है उन्हें क्या करना चाहिए अगर वो छेद उनको जन्म लेने के बाद हुआ या जन्म से है यह मुझे पिताब दिए पर उसका डाइग्मोसिस अभी हुआ है रिपोर्ट में लिखा होगा कि वह भाई बर्त है और यहां बाद में हुआ है तो उसके लिए दबा बहुत आसान है जिसको मैं बजाए चुना खाएं दहीं में डोफ को फिर उसके लिए घर में इलाज में बाई अबर उसके चालो कर तेटी लागे उसके भी गंगी यह जूम है, आई से जूम है, इसको मस्कूलर डिस्ट्रॉफी के बच्चों को आप मेरे महां हरिद्वार बेज देती हो, वो गर्मे ठीक में लोगे साल लगेगा, दीरे दीरे ठीक होगी, तो उसको आप हरिद्वार बेज देती है, तो अच्छा है, देल्वार अगर हरी गंटे पेशाव लगता है, तो खून की जाच करा लो, कहीं शुगर तो नहीं, क्योंकि जब शुगर बढ़ जाती है, तो हर जल्दी जल्दी पेशाव आता है, और अगर शुगर बढ़ी होई है, तो वही दबा खाओ जो मैंने बताई की मैंकी दाना, तेज खता, फिर जाणी की पूषी का पाउडर, और फिर देल पत्रों को सुखाते बनाएं वह पाउडर दी आता है, तो खून गोड़ वाकी में दाना, पैर दादा कर लखे, तो ठीक हो, और तीसरी अच्छी जब आ है, वो मूत रुपीलों, वो ठीक हो जाता है, सार प्रणा, आपको मेरे टीविक मार्थें से भार्टि किसी व्यस्ता पारण में सुना था, जो सुनी तिकुडिया क्यों कहा जा रखता, उसके बारे में तबस्में पार्ट प्रणा दे पलिए था, खेती किक्रे एक किसान करते हैं, यहां तो, मेरे इतां के सभी लोग करते हैं, अगर आप खे लेकिन उसमें जो ज़रूरी बात है को बताना चाहता हूं, कि हम खेती करते हैं, तो अच्छा उत्पादन लेने के लिए, और हमारी खेती की मिट्टी को अच्छा बनाने के लिए, हम यूरिया डियपी नाडा हैं, यह जो यूरिया डियपी होता है, यह खेती की मिट्टी क को खराब करता है और दीरे दीरे मिट्टी इतनी खराब ही जाती है कि उसमें कुछ भी पैदावार नहीं होती है भारत में पंजाब अर्याना आंद्रप्रदेश तमिलनाडू जैसे 17 राज्यों में लाखों एकड़ खेत वरबाद हो गए यूरिया के कार डी एपी के कार तो म जूरिया डी ना डालें और ठेक में फिक्या डाले जूरिया डी इपी तो न डाले उसके इस्तान पर एक खाद बनाकर आप अपनी ठेक में डालें तो वह लोगाल बनाड़े दोनों मिलाएं एक प्लास्टिक के ड्रम में रखे हैं और इसमें एक किलो गोड मिलाएं और एक किलो जने की दाल का आठा मिलाएं बेसर और किलों पुरा में प्लेट वहीं मिट्टी हो एक पंदलों बोबर पंदलरी जर्व रखे हैं पंद़री दिन पनदलर्द में यह खात क्यार हो जाते हैं पंद्रे दिन बाद इसमें देड़ सो से दो सो लीडर पानी मिला और यह तो पानी के साथ उसको मिला रहे पानी के साथ को खेत में चलिए और इस तरह से हर पंद्रे दिन में एक दिन आपको यह खाद देना है अब तीन मेले की फसल में छे बार देगो चारू मेले की फसल में आठ बार देगो इस तरह से आप आध रहाओ तो यूई आड एंपी का खर्चा बचेगा और पैदा बार बहुत अच्छे आई गिवों की फसल में, धान की फसल में, सबी तरह की फसल में आप इसका उप्योग कर सकते सब्जियों की फसल में यह काम आती है तो यह मैं लेक फॉर्मूला बता रहा था जब टीवी पर जानी आए और एक दूसरा है कि अगर कीवे लग जाएं आपकी फसल पर तो कीवे मारने की दवा आप अपने घर में ही बनाओ वो कैसे बते ही बीस लीटर मूत्र ले लो काय काद रहें, काद रहें इसका और इसमें दो ढ़ाई किलो नीम के पत्ते पीस के लाई लो और दो ढ़ाई पत्र के पत्ते पीस के लाई दो ढ़ाई किलो सीता फरी के पत्ते पीस के लाई लो आदा के लो तंबाकी पीस के लाई दो आदा के लो लैसों पीस के लाई दो आदा के लो दीखी मिर्च पीस के लाई ये सब पीस के बीस लीटर पूत्र में गरम करो और इतना गरम करो कि खूब उसमें उबाला जाए तो ये दवा तर्यार होगे अब इसमें 200 मीटर पानी बिलाकर इस दवा को छुरब दो तो सब कीड़ी दो दिन के अंदर खतम होगे हर एक खसन पर आपेसे दाल सकते हैं तो खात परनाने का और कीपना शर्क मनाने का ये दोनों काम हर किसान घर में ही करें तो देश का कम से कम पांच लाख करोड़ रुपए हों बचा सकते हैं यह बात नान्या बतारी थी टेलिविजन चाहिए वैसे इसमें और भी बहुत सारी बात हैं लेकिन होगे बात लिए दो आगे चलें इस आखरी प्रशने आपका ब्रश्टा चाहरा है हमारे भारत में ब्रश्टा चाहर बहुत है यह कुल-कुल सही है हमारे भारत देश के ब्रश्टा चाहर के बारे में सारी दुनार के देश कहते हैं कि भारत सबसे जादा भ्रश्ट देश है दुनिया में इस समय 200 देश उनमें सबसे भरष्ट देशों में भारत तीसरे नमबर पर सबसे पहला नमबर का भरष्ट देश है पाकिस्तान, सबसे जादा दूसरे नमबर का भरष्ट देश है बंगला देश और तीसरे नमबर का सबसे जादा भरष्ट देश है भारत और अगर ध्यान से लेखोगे तो भारत, पाकिस्तान, गंगला देश की एक लिए परिवाद ये तो 1927 में कुछ मिर्टाओं की मूर्पता से बढ़वादा हो गया और ना तो ये एक लिए तो तो हमारे देश में बह भारत का धन बरबाद होता है कि भारत सरकार के आपड़े बताते हैं हमारे नहां जब राजीम गंदी प्रधान मंत्री बने थे तो वो ये कहा करते थे कि जब किसी गड़ीब आदमी के लिए दिल्ली से एक रूप्या भेजा जाता है तो गड़ीब आदमी के पास संद्र प पिच्छासी पैसा बीच में ही वरुष्टाचार में रिश्वत को में डूप जाता है और अभी थोड़ी दिन पहले भारत के जो वर्तमान प्रधान मंत्री हैं डॉक्टर मन्हों से उनकी इस बहुत बढ़ी सरकार की संस्था है उस संस्था नामें C.A.G. अब थोड़े दिन पहले हमारे देश का नेता है जिसका नाम ए राजा जो पहले संचार मंत्री था उसने एक लाख छीएतर हजार करून रुपय का गोटा रखे एक लाख छीएतर हजार करून ये तनी बड़ी रखम है कि इसको हम कैलिकुलेटर पे नहीं लेख साथा कैलिकुलेटर फेल हो लाख और जिस मंत्री ने ये गोटा दा किया बुद सारे तीन साल से ये गोटा दा कर रहा था और सरकार में उसको हटाया था रान मंत्री में हटाया था एसा ही एक बड़ा गोटा दा हुआ थोरे दित पहले कॉमन वेंद खेल गोटा उसमें सजबतर हजार करूर रुपय का गोटा था खेल खेल कूल हुए सजबतर हजार करूर रुपय की यूट मार्क हो गया था थोरे दित पहले आगर श्राउसिन सुसाइटी भोटादा हो जाए ऐसे होज होते हैं भोटा है आजादी जब से में तीन सो चानीस लाख करूर आप बोलोगे ये पैसा तहां चला क्या है ये सारा पैसा धरश्टिवेता और अधिकानियों ने विरेशी पैनिफों में ले ज जमा करें दुनिया में एक छोटा सा देश है उसका नाम है सुच्जर लैंड उस जैसे सब तर और भी छोटे छोटे देश है वहां पर कडिब साथ लाख करूर रुपए जमा तो कुल विलाकर तीन सो चानीस लाख करोड हमारा धन नेताओं ने नूट कर देशों में जमा कर और यह धन आमका है आपने जो पैसा टैक्स में दिया था सरकार को नेताओं ने उसी मैंसे यह भोटाना किया तो आप क्या किया जाए तो हमने भारत स्वागिमान की तरफ से एक संकर दिया है कि भारत के नेताओं ने यह जो तीन सो चानीस लाख करोड रुपए लूटा है इसको वापस लाने के लिए हमने सुप्रीम कोट में एक मुकत्मा किया है भारत सरकार के खिलाओं और उस मुकत्मे में हमने सुप्रीम कोट से यह अपील की है कि जितना पैसा नेताम में यूट कर विदेशों में जमा कर लिया है इस पूरे पैसे को भारत की राश्किये अप्रती घोशिप किया जाए और इस पैसे को वापस लाया जाए। अच्छी बात यह हुई है कि सुप्रीम कोट ने हमारे इस मुकर्मे को सुन्कार करें। और इस मुकर्मे में जो बहस कर दो हमारे बहुत मश्रूर वकील है। उनका नाम है शुरी राम जेच्वाला, वो बहस करना है। अभी सुप्रीम कोट में इस मुकत्मे में सरकार को ये कहा है कि जल्दी से भारत सरकार पता नगाए किसका कितना पैसा कहा जाना। तो सरकार ने इस काम के लिए सबसर देशों में अपने अधिकारी भेजे हैं और उन अधिकारीों की मदद से जांच हो रही हैं और थोड़े दिन में ये जांच पूरी होगी। तब सुप्रीम कोर्ट में हम भी अपील करेंगे कि इस पूरे धन को भारत 340 लाट करूर रुपए वापस आजाएगा। हमारा और एक संकल्प है कि अगर किसी कारण ये सुप्रीम कोर्ट में बात ना बने तो भारत की संसद में फिर ये मामला बखाया जाए और भारत की संसद में इसके लिए प्रस्ताव पास कराया जाए जो इस पैसे को राश्ट की संपत्ति बनाएगा। उस प्रस्ताव को दो या तीन संसद संसद में प्रस्तूत करणें बाकी सब संसद उसपर बहस करें तो बहस के समय हम ये देखेंगे कि कौन-कौन इसका विरूत करा है। जो सांसर इसका विरूत करेंगे, पक्षी बात है कि बेईमान होई हैं, पैसे होई हैं, खाते होई हैं। तो भारत को पता चलेगा बेईमान सांसर को अब अब सांसर में दो ही बात होगी, अगर बेईमान सांसर जादा होए, तो ये प्रस्ता हो गिर जाएगा, और इमांदर संस्त जादा हो एए तो प्रस्ताव पास हो जाए तो प्रस्ताव अगर संसत में गिर गया तो क्या करेंगे हम तो हमने एक संकन प्लिया है कि संद 2004 में लोकसभा का चुनाव आएगा उस चुनाव में सारी देश्वियों से 400 इमानदार सांसर्स को हम जिता कर लाएंगे और फिर दुवारा ये प्रस्ता उपास करें आप पूछोगे क्या हमारे 400 सांसर्स जीत के आएंगे हाँ आराम से जीत के आएंगे क्योंकि इस काम को करने के लिए एक संदियासी ने संकन प्लिया है और संदियासी का संकन पज़ूरा नहीं रहता और अच्छी बात ये है कि परणभुजरी स्वामी राम जोईब जी जो ये संकन प्लिया है इसको पूरा करने के लिए सब्तर और भी बड़े-बड़े संदों ने अपना समर्थन और आश्री बात दिया एक बहुत बड़े संद है परणभुजरी स्वामी सब्तमित्रानन विगे लिए एक बहुत बड़े संद है परणभुजरी जाहिंद्र सरस्ट्री एक हैं बहुत बड़े संद परणभुजरी बुरारी वापू फिर एक हैं परणभुजरी सुधान शुमारा ऐसे सब्तर संदों में संकन प्लिया है कि 2014 के चुनाओं में वो एक एक लोग सभ़ज हित्र में दूनेंगे और 400 सांसदों को जिता के लए मैंने एक दिन इन सभी संदों के भक्तों की संध्या कितनी हैं उसको जोड़ा तो पूरे भारत में इन संदों के जो कुल भक्त हैं वो इकठे होकर अगर गोट डालने हैं तो 514 सांसद जीत प्याएं तो यह हो जाएगा सांसदों जीत जाएंगे फिर कानून बन जाएगा कानून बनेगा तो 340 लाग करोड वापस आजाएंगे फिर इस पैसे उखो भारत में गाउं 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 विकास के लिए खर्च करेंगे तो हमने योदना बनाई हैं के हर गाउं में इसमें 100 उत्योक लगाएंगे ऐगे गाव में सौनी उत्योग कोनें, बख्धिर हर गाव में 20 सा हब बनाएं, हर गाव में इस्कून कालोज बना लेके, हर गाव में हास्पितल बनाई के, हर गाव के किसान को खेकड के पानी की यवस्था पूरी करेंगे, ऐसे सारे विकास की काम करेंगे कामगा और इसमें मुश्किल से तीस लाग करमों खर्च होगा और हर गाओं में जो उद्योग शुगू हो जानेंगे सौसो इसमें भारत के सरसर करोर नौजवानों को रोजगार देगे और सरसर करोर नौजवानों को काम वितम करेंगे हमारे देश पर ही जो टैक्स लगाए हुए है चोसट पहले पे ये टैक्स सभी खतम करते हैं सिनकन टैक्स, सेंट पयक्साइस, सेट टैक्स, कौल टैक्स, पोकर टैक्स, सब टैक्स करण और इससे नहीं गनि whispering आपऊटोंकोगे टैक्स घिवान जो कर तो करकर बिल आमन ज freshwaterり कहां से आएगे देश की हमारे पास यों 340 LK वर आएगा इसमें से 30 लाग करोन तो खर्चोगा दुकास में, और 310 लाग करोन तो बचेगा, वो बचे हुए पैसे को बैंक में जमा कर दें, तो उसका साल का व्यार्ज में लेगा परेगी 35 लाग करोन, उसी से बेश चलता है, टेक्स लेने की जरुवर्द नहीं पढ़िए। दीजल में लेता है चानिस लोपे-दिटर, वो मिले ना साज़े साथ लोपे-दिटर,LPP तो सफ़तर रोपे-दितर म सबएधय का रह जाए। रसोई गैस का जो सिरिल्डर में खाली 89 लोपे, सबतर रोपे-धय लोपे arrange, नमात मी परी के रहे हैं साथ्य। लेगा पचास पसलिए यह सीमेंट आता है 200 रुपई वो आएगा 72 रुपई लोहा है 50 रुपई किलो वो आएगा 12 रुपई किलो अभी आप अपना घर बनाओ तो 10 लाख में बनता है हमारे बच्चे आयाइटी में पढ़ाई करने इंजिनरिंग का 5 रुपई खर्च होता है टेक्स खतम उने के बाद वो 17 रुपई पढ़ाई करता है अभी भी MPBS MP कराने में 40 रुपई खर्च होता है टेक्स कतम उने के वादको चाहर लात्ने हो जाएगा अलगा में हो सब चीजे सस्ते होगी लपढ़ाई सस्ते होगी अलाग नलता सस्ता घर चलाना सस्ता दभाएं ळस्ती पिलार सस्ता अलग त गरीज już सस्ते थो गड़ीव आदमिंवन आलाम ने बिदा है फिर एक और काम करेंगे कि भारत का जो पुराने जमाने के कानुनों का सारा का सारा तंत्र बना हुआ है जैसे इंडियन पुलिस है, इंडियन सिविल सर्विसिस है, इंडियन पिनल को, क्रिमिनल प्रोसीजर को ये सारे पुरा के कानून बदल देता है ये अग्रेजों की जमाने के कानून नई कानून बढ़ाएंगे तो अमेना वरक्तिया चाहिए नहीं जाएं और अदालतों की मुद्द्दों का फैसला तीन महीने में ही नहीं है अभी 30 साल तर बगद में चलते हैं हम कहते हैं तिस vie com a.d. टी म利य से जाना नहीं चाहिए ऐसे कानून बढ़ाएंगे और पिर ये काम करते हैं भारत की बहुत सारी जमीक चीन लाम के दूश के कभजे में है बहारत का रया है कि हरी काशवी पाकिस्ताना की तेर्तिश में है और हमारे पाकिस्तान का कश्मीर का हिस्सा पाकिस्तान के पास है यह वापस लेगा और इसके लिए सहीद राश्राश्य में प्रस्वाव करना परेगा उसके पर 70 गोट की जवरत परेगी और उसके लिए वापस लेगा फिर पाकिस्तानी जो आतंगवादियों को प्रेमिंग देने के तो प्रेम और महदत की बाक्षा समझ में आते हैं और सारी दुनिया में अब ये बात सिर्थ हो रहे हैं कि आतंगवाद पाकिस्तान से करता है तो दुनिया के देश की तरिया है अब इसको खतम कर रहे हैं तो भारत भी उसमें आभी बड़ के काम करें और अलत में एक काम करना है कि भारत का बहुत सारा धन अंग्रेजों में जो लूप लिया था वो सभी वापस लाना है भारत का कोहिनूर हीरा ये वापस लाना है जो अमरेजों के पास है भारत का सोने का सिंगरासन वापस लाना है भारत देश का बहुत अधिक सोना चांगी अमरेजों ने लूप किया ये भी वापस लाना है आप बोलें हिए कैसे आएगा अंग्रेजों के खिलाफ एक अंकर राष्ट की मुकदमा करी दे, इंट्रनेशनल कोर्ट अजस्टिस में। और उस मुकदमे में कुछ दस्ता भी जहने चाहिए, वो हमने एकठे करें। और हम ये सिंद्ध करेंगे कि अंग्रे जोने क्या-क्या नूटा है। और वो अगर हम सिंद्ध कर पाए कि अंग्रे जोने ये ये कुछ नूटा तो ये सब वापस आजाए। एक अंग्रेश था उसका रॉम था रॉबर्ट क्लाइब। वो भारत से पाणी के 900 जहाद भरके सोना नूट लेगा। वो सारा सोना आज अगर हम वापस ले आए तो वो साड़े चार सो लाग करोन रॉपए का। और ये सोना जिस दिन वापस आएगा उसी दिन भारत सोने की चोईया में सोने का शेर बज़ ज़ए। और ये सोना वापस आते ही दो क्रामती होगी। पहले क्रामती ये होगी कि भारत का रुपया जो अमेरिका के डॉर्ण से कमजोग है वो ज़्यादा ताकतवा हो जाए। अभी एक डॉर्ण में पहतारीस रुपए है फिर एक रुपए में पांच डॉड़ा होगे। फिर भारत का इल्याद ये जो भी आत लागत रहोता है वो छार्सो लागत रहोता हो जाए। और फिर भारत बासी जो अमेरिका बात बेट में वापस लोग रही है। तो कि व्योंकि आम इज़बीज रॉर्ण कमजोर है वो वापस आयिगा। और भारत पर से अगर वापस आएका अमेरिका से तो उनकी उनकी अकल, उनका भ्यान भोपी वापस आएगा पहले brain brain होगा और ये भारत पर सी नहीं नहीं संस्थाइं बनाएंगे नहीं टेक्नोलोजी, नहीं मशीने बनाएंगे तो भारत पुशब से आगे में बनेगा चीन और अविक्का भी हमसे पीचे है तो भारत उनका जगत गुरु बनेगा, लिश्व बनेगा, सोने का शुएभ बनेगा, सरस्रेश्व बनेगा, गरीबी भुक्मरी बेवजगारी से मुखत होगा ऐसा भारत हमान है और इसी के लिए हमने ये भारत स्वाभिमान का आमदोनर शुरू किया आप इसमें थोड़ी हमारी मदद करें तो आप क्या मदद कर सकते हैं इस भारत स्वाभिमान आमदोनर में आप जूड जाएए इसके आप सदस्से बन जाएए हर व्यत्ती ग्यालरों पर दिरकर इसमें जोड सकता है और सबसे बन सकता है हमें भारत में 15-20 करोड सबसे बनाने तो आप भी इसमें जोड जाए और यह दुरुग जिला है दुरुग जिले में हमें 15-20 लाग सबसे बनाने तो आप सब एक-एक मिलकर इसमें मदद कर और हर 25 अजलस से बने और दूसरों को बने और दूसरों को कर इस तरह से हमारा है काम चळेए और इसी कालिकों करने के लिए जैन्मरी के महिरे में पर्मपुजिनी स्वामजी दुर्म जैन्मरी में आ रहे हैं 31 जैन्मरी को उनका कारिक्रम यहां होने वाए आप सबसे मेरी प्रात्ना है कि आप पर्मपुजिनी स्वामजी के 31 जैन्मरी के कारिक्रम में हजारों की संख्यान शाने नौम और उनके सामने संकल्प करें भायत स्वाविमान का सर्फ सबने के तो यही एरेजन मैं आपसे करना चाहता हूँ कि भारत का भष्टा चाल मिताना है इससे गरीबी विरोजगारी खतम होगी महिंगारी खतम होगी भारत को शेवी बने का जववगुरू बने का सोने का शेर बने का और सवशक्तिमान, सवष्रश्ट सवसंपन, समुर्थ श्यानि के शियाएं ऐसा भारत बनाने का हम सब का जिवा भेयान है इस पे आपकी शामिन हो अर हम वारी इस Willi, आभड़ाई निया विया, निया शूर किया भी मेरा, पर्मुत्री छी अभड़ामे Темसे हैं, तो आजयत्यों नहीं कर लेड़े थिरा पर जीज़वरी कोई यह, मां पुरेवरा frame राली तक हम जीज़वरी पही इन है, ये मेरी अपीव है आपसे और इसलिए रडाई को जिब शूरू किया है प्रभी पुजिनी स्वामी जी में इसमें हम सब सही होगी बने सैनिक बने और इसको पूरा कर यही भादना है आपका मैं बहुत देवाद देता हूँ आपके देविए सब सुना और आप ये सब बातें दूसरों को करेंगे तो और भी आपका अधरी रहोंगा हमारे जितने योग सिक्षक है सब को हमें रसी देवादी रखी है आप मेंबर बनना चाहें तो हमें किसी भी योग सिक्षक को संपर्द करें ग्यारे रोपई में बुरसीत आपको काटा आपको पूरा सफन जाकर पहुंचाने आप सब का बहुत आभार की बहुत दैन्यवाद मैं बोरूँगा भारत माता की हम सब बोलेंगे जै बारत माता की जै बारत माता की जै बारत माता की जै वन दे मातरम वर्णू ले रातरां वर्णू दे रातरां। प्रोता साहिमा, एक विनल अंडोल पाफ सथी से, भारत सवाप्मान एक आंडोलन है, और इस आंडोलन को चलाने के विए निशन देए ये फ़्ट विवस्पा हुआ हो। वर्णू अभिमान से जुड़ने के लिए हमने एक आधार बनाया है, एक ज्यारा रुपे की पत्रिका, आप सथी के सामने सर्कुलेट होगा, हमारे रहापर मंच पर बाई और रशीत करें, और भारत सवाप्मान के मंच से जुड़ें, और अपने सांथियों को जोड़ें, इ प्रश्मों देसे दिलहरन प्रशा जीतिवारी कॉमन रिद करता हूँ, आप आभार बेट करें। भी सर, अभी हमारे अधरनी, अभी अभी हमारे पीट बाई स्वाप से उपाचित, आधरनी, अभी द्वाप से पतारे, अधरनी स्री आधरनी पिछिट से का पहबूर लेए, कारेकम आपने सुना, जिनके भागी भी था, उन्होंने सुना, और जिनके नहीं सुन पाए, और हम आपसे जुड़ें गें, तो हमारे आपकी द्वारत भी उनकु जानकारी हो जाएगी, और उसी बात, यहां पर दीन वर्सों से नियत्र होते आ रहा है, कभी भी युगे भी दिन वो कक्षा बनने होई,